हलो फ्रेंड्स नमस्कार स्वागत है आप सभी को दाराना डिजिटल यूटूब चैनल में दोस्तों मैं विकास कुमार तो आज मैं आपको बताऊंगा इस लेक्चर में कि आपको जो डोमेन अथोरिटी और पेज अथोरिटी आप सुनते हैं वो आखिर है क्या और उसको आप कैसे कर सकते हैं आप कैसे उसको इनकीरिज सकते हो ओ चीज मैं आपको बताऊंगा इस विड़ियो के माधिरम से बने रहेगा हमारे वीडियो के साथ ताक आपको समय में आ जाए की आखिर होता क्या है आपको live example के बताऊंगा आगजांपल देखरके बताऊंगा स्यूरी तो तो यहां पर Domain Authority देखिए, EDR हो गया Domain Authority और UR हो गया URL मनलब Page Authority यहां पर Domain Authority है 91 और यहां तो 81 ठीक है तो यह कैसे बढ़ता है यह दोस्तों यहां पर Domain के थुरू बढ़ता है यह Domain के थुरू बढ़ता है तो यह मैं URL सर्च किया था तो मैं सिर्फ Moz.com को सर्च करेता हुआ इसको हट्टा देता हूँ पहले तो Domain Authority बेसिकली Google का इसे कोई वास्ता नहीं है कोई भी लेना देना नहीं है यह सिंपली Moz का बनाया हुआ है इसे किसी को लेना देना नहीं है इस चीज से मैं पहले आपको किलिर कर देता हूँ तो Domain मतलब होता है कि आपको Domain कितना पुराना है और कितना उसको Google ट्रस्ट है कितना ट्रस्ट हो उसको बोलते है Domain Authority ठीक है Domain Rating और URL मतलब पेज आपको कितना पेज इंडेक्स है कितना पेज अथरिटी आपका ओगया पेज कितना उसको अथरिटी कितना है वह चीज हो गया ठीक है तो हम देख सकते हैं कि इतनका सतर मिलियन सभी उपर आ एक लाग छपन हजार का यहां पे जो है यहां पे देखिए एक लाग छपन हजार का बैकलिंग्स है ठीक है तो यह चीज आपको यहां पे देख सकते हैं आप एक लाग छपन हजार का और नीचे हम अगर देखें तो यह आखिर बढ़ती कैसी है तो दोस्तों यह आपको जितना ज़्यादा ओठी वेबसाइट आप बना सकते हैं ओठना ज़्यादा आपको यहां पे बनती जाएगी ओठी वेबसाट बनाने के बाद बनाने के बाद आपका वेबसाट ऑठोरिटी आपको खुद बखुद गेन करते जाएगे क्या इसको बढ़ाने का तरीका है बिल्कुल तरीका है आपको भरपूर मातर में बनाने होंगे तो आपको बढ़ लेकिन इससे कोई फायदा नहीं है आपको नुक्सान भी हो सकता ह है तो यह चीज आपको ध्यान में रखना होगा तो और यहां पर दोस्तों दखिए जो भी हो आपको आर्टिकल कॉंटेंट जो है आपको हाय लिखना पड़ेगा तो आपको डोमेन अठोलिटी बढ़ जागा अब इससे फायदा क्या है इससे फायदा दोस्तों यही है कि आ आपको जो भी आर्टिकल यह लिखोगे तो वह बहुत कम समय में रैंक करना स्टार्ट करणे करोंगरा जादा टायम अगर आफ बन जाता है तहां इस से रैंक करती है बहुत जादा रैंक करती है आप यह नहीं है कि मेरा डॉमें आफ बिट हो जाएगी ठीक है लेकिन अभी आपको मैं बता हूँ कि आपको इसमें क्या आपको मैनुवली बनाना पड़ेगा खुड से डोमेन बनाने का मतलब है लेकिन आप विल्डव अगर ऑटमेटिक होता है तो वह बहुत फायदा होगा आपके लिए ठीक है तो ज्यादा से ज्यादा आपको 6-7-8 महिने लग ठीक है इसके डोमेन एज भी आपकर सकते हो तो उमेट करता हूँ कि आपको यवद्डियो पसंद आई होगी अगर आपको यवद्डीयो पसंद आई हो तो आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें अर सब्सक्राइब करें वीडियो को शएर ज़रूर करें तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट और एक अच्छी सी वीडियो में तब तक के लिए बाब बै दोस्तों